वारुन दवन ने टॉलिवूड बॉलिवूड को लेकर तोड़ी चुपी केजी एफटू पर दिया ये बयान बॉलिवूड एक्टर वारुन दवन ने इंडरस्टे में अपनी अलग पहचान बना ली है इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म जुग जुग जीयो के प्रमोशन में बीजी है ये फिल्म आने वाली 24 जून को सिनेमा गरों में रिलीज होने वाली है बिते काफी दिनों से बॉलिवूड और साउथ को लेकर भास चल रही है इस पर कई बड़े बड़े सितारों ने अपने चुप़ी भी तोड़ी है और एक बड़ा बयान दिया है हाली में वरुन दवन ने कहा है कि साउथ इंडरस्टी में 27-8 फिल्में फ्लॉप होई है ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि बिछले दो साल में कुछ ही फिल्में रिलीज हुई है मुझे लगता है कि एक अच्छी फिल्म आएगी इंडरस्टी में बहुत सारा इच्छी फिल्में आना बाकी है हर फिल्म हिट नहीं हो सकती है दर्शक खराब फिल्म नहीं देखेंगे चाहे वो इंग्लिश हो, हिंदी हो या फिर साउत हो कहानी अच्छी नहीं होगी तो वो नहीं देखेंगे इसी के साथ आगे कहा कि मुझे लगता है कि सीनेमा अभी अच्छा चल रहा है दर्शकों को वो सीनेमा देखने का अधिकार है जो वो देखना चाहते है अल्यवड फिल्में इतने सालों से काम कर रही है ऐसा इसी लिए है क्योंकि दर्शक इसे पसंद कर रहे है और इसी लिए वो इसे देख रहे है मुझे खुद फिल्म KGF2 देखने में बहुत मज़ा आया ये अभी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक है वही वरुन दवन के वर्टफरंट के बात करे तो वह फिल्म जुग जुग जियों में एक्टर्स कियार अडवानी, अनिल कपूर और निट्यू कपूर के साथ निजर आएंगे इस फिल्म का डायरेक्शन राज महता ने किया है वरुंदन फिल्म जुग जुग जीयों के साथ फिल्म बवाल और फिल्म बेडिया में भी दिखा देंगे वही अब देखना है कि उनकी इन फिल्मों को फैंस कितना प्यार करते हैं तो दोस्तों आप क्या कहना चाहोगे इस खबर पर अपने प्रतिक्रिया हमें कमेंट में ज़रू बता है और अगर वुडियो पसंद आई हो तो वुडियो को लाइक करें और हमारी चैनल फिल्मी नेचर को सबस्क्राइब करें